Welcome back to another video. आज जो नेक डिज़ाइन आप सीखेंगे बिल्कुल न्यू डिज़ाइन है, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर किया करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। ये shirt का फ्रंट पार्ट है जिस पे हमने नेक डिज़ाइन बनाना है। ये साथ मैंने ट्राउज़र का फैब्रिक लिया है जिस पे पिंटिक डाल के इसके ऊपर हमें पेस्ट करना है। इसकी टोटल चौड़ाई सिंपल फैब्रिक की बारह इंच ली है और लंबाई मैंने साढ़े सतारह इंच ली है। अगर आप लेंथ इसकी कम करना चाहते हैं कम कर सकते हैं। सेंटर से हमने इसको ऐसे फोल्ड करना है और सेंटर से मैं पिंटेक्स डालना स्टार्ट करूँगी। पिंटेक्स बिल्कुल बारीक डालनी है। ऐसे एक पिंटेक्स डालिए। अब हाफ इंच का गैप छोड़ के सेम वैसे ही मैंने फैब्रिक को फोल्ड करना है और बारीक पिंटेक्स डाल देनी है। ऐसे ही हाफ हाफ इंच का गैप छोड़ के सारे फैब्रिक पे पिंटेक्स डाल लेनी है। पिंटेक्स डालने के बाद फैब्रिक को मैंने प्रेस कर लिया है। सेंटर से इसको फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद एक साइड पे हमने राउंड शेप ड्रॉ करनी है, जैसे मैं कर रही हूँ आपने सेम ऐसे करनी। अगर आपसे इस तरह से राउंड शेप नहीं आ रही तो आप कोई भी राउंड चीज़, प्लेट या कोई चीज़ रख के आप ड्रॉ कर सकते हैं। ऐसे ड्रॉ करने के बाद इसको फॉलो करके एक्स्ट्रा फैब्रिक मैंने कट कर लिया है। तो नीचे से नेक डिज़ाइन इस तरह से राउंड शेप में आएगा जो पहनने के बाद बहुत खूबसूरत लुक देगा। अब इसकी साइड में हमने triangles लगाने हैं तो उसके लिए डेढ़ इंच चौड़ाई और डेढ़ इंच लंबाई में मैंने इस तरह का फैब्रिक लेके फोल्ड करके triangles बना लिए हैं। पहले से ही जितने मुझे चाहिए थे उस हिसाब से आपने बना के प्रेस कर लेने हैं, ऐसे जैसे मैंने की हुई हैं। अब इनको हमने इसकी साइड पे अटैच करना है। सीधी साइड पे आपने रखना है ऐसे जैसे मैं रख रही हूँ। ऊपर से एक इंच छोड़ना है क्योंकि वो शोल्डर की सिलाई में जाएगा। ऐसे हाफ इंच तक फैब्रिक को छोड़ के सीधी साइड पे इस तरह से रखने हैं जैसे मैंने रखे हैं। और सिलाई लगानी है। सिलाई आपने सारे triangles एक जैसे लगाने हैं ताकि जब अब आप इनको उल्टी साइड पे फोल्ड करके प्रेस करें तो इनकी शेप एक जैसी आए। ऐसे सीधी साइड पे सारे triangles मैंने लगा लिए हैं। अब ऐसे उल्टी साइड पे इनको फोल्ड करके प्रेस करना है। ऐसे एक्स्ट्रा फैब्रिक को उल्टी साइड पे फोल्ड करके प्रेस कर लिया है तो triangles कितनी सफाई के साथ आ गए हैं। ये मेथड बहुत ही आसान है। अब इसके सेंटर में हमने नेक की कटिंग करनी है तो उसके लिए मैंने अलग से स्टिक पेपर लिया जिसकी लंबाई मैंने पंद्रह इंच ली है और चौड़ाई मैंने दस इंच ली है। सेंटर से मैंने इसको ऐसे फोल्ड करना है। अब नेक की चौड़ाई और लंबाई के निशान आपने अपने नाप के अकॉर्डिंग लगाने हैं। मेरे पास नेक की चौड़ाई टोटल सात इंच थी, उसका हाफ साढ़े तीन इंच पे निशान लगाया है और लंबाई मैंने तैयार साढ़े छः इंच रखनी है। हाफ इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है जो सिलाई में जाएगा, सात इंच तक लगाई है। और नीचे से नेक लाइन की लेंथ मैं साढ़े सात इंच रखूँगी। तो ऐसे मैंने निशान लगा लिए हैं। अब ऊपर से हमने नेक को राउंड शेप देनी है तो इस तरह से मैं एल शेप ड्रॉ करूँगी।
जो लंबाई और चौड़ाई के निशान लगाए इनको फॉलो करते हुए और नेक को सेंटर से राउंड शेप दे दूँगी। अगर नेक के सेंटर से ये राउंड शेप आपकी अच्छे से नहीं आती तो आप कोई भी राउंड चीज़ प्लेट वगैरह रख के इस तरह से राउंड शेप ड्रॉ कर सकते हैं। नीचे से नेक लाइन के लिए आपने लंबाई में इतना निशान लगाना है कि दोनों साइड पे आप सिलाई लगा के फैब्रिक को कट लगा सकें। तो ऐसे हल्का से मार्जिन पे मैंने निशान लगा के कट लगाना है। अब ये वाले जो निशान लगाए इनको फॉलो करते हुए मैंने स्टिक पेपर की कटिंग करनी है। नेक की कटिंग इस शेप में हो गई है। अब पिंटिक्स वाले फैब्रिक के सेंटर में मैंने रख के इसको इस्त्री की मदद से चिपका लेना है। नेक को इस फैब्रिक पे मैंने पेस्ट कर लिया है। अब shirt के फ्रंट पार्ट पे इसको अटैच करना है। उल्टी साइड पे आपने इसको रखना है, बिल्कुल सेंटर में आना चाहिए। ऐसे मैंने बिल्कुल सेंटर में रखा है और पिन लगा लूँगी नीचे नेकलाइन पे भी और नेक के सेंटर में भी। इस तरह से आपका नेक आगे पीछे नहीं होगा, बिल्कुल सेंटर में आएगा। अब स्टिक पेपर के किनारे किनारे पे सिलाई लगानी है। सिलाई लगाने के बाद अब नेक के सेंटर से एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करना है। ऐसे नेकलाइन पे आपने ध्यान से कट लगाना है क्योंकि फैब्रिक यहाँ से कम है। ये जो राउंड शेप है यहाँ पे छोटे छोटे कट्स लगा लेने हैं ताकि फैब्रिक में कोई झोल वगैरह ना आए। सीधी साइड पे अब इसको हमने फोल्ड करके प्रेस करना है। अब ऐसे हमने किनारे किनारे पे सिलाई लगानी है। नेकलाइन को बंद करने के लिए चौड़ाई में डेढ़ इंच तक फैब्रिक लेना है, उसको फोल्ड करके नेकलाइन के सेंटर में रखना है। ऐसे फोल्ड करके नेकलाइन के नीचे रखना है। सिलाई आपने पहले इस साइड पे लगानी है जैसे मैं लगा रही हूँ, क्योंकि दूसरी साइड पे हम triangles लगाएंगे तो इस तरह से अगर आप नेकलाइन को सिलाई लगाएंगे तो triangles लगाने में आसानी होगी। नेकलाइन पे भी हमने triangles अटैच करने हैं। triangles के सेंटर में इतना ही गैप छोड़ेंगे कि सेंटर में हम एक बटन लगा लें।
नेकलाइन के सेंटर में मैंने triangles लगा लिए। नीचे से मैंने ये डेढ़ से दो इंच गैप छोड़ा है जो बहुत खूबसूरत लुक दे रहा है। आप चाहें तो नीचे तक लगा सकते हैं। अब ऐसे साइड पे भी हमने सिलाई लगा लेनी है। नेक के साइड पे सिलाई लगाने के बाद इसको मैंने प्रेस कर लिया है। नेकलाइन के सेंटर में पर्ल्स अटैच करने हैं। नेकलाइन के सेंटर में पर्ल्स अटैच करने के बाद ये डिज़ाइन बहुत खूबसूरत लुक दे रहा है। आप इसको Lace के बगैर गर्मियों के सूट पे बना सकते हैं। simple सूट पे भी ये नेक डिज़ाइन बहुत खूबसूरत लुक देगा। तो ये डिज़ाइन आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। वीडियो को आपने अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना है। लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलना। चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर दें। मिलेंगे नेक्स्ट video में। अल्लाह हाफिज़।